करनाल नगर निगम में मेयर का चुनाव संपन्न हो चुका है। अब नतीजों को दो दिन बाकी है। 19 दिसंबर को पार्षद और मेयर के उम्मीदवारों की किस्मत का पिटारा खुलेगा। उसमें पता चलेगा कि कौन पास होगा और कौन फेल होगा। करनाल मेयर चुनाव में भाजपा प्रत्याशी को कड़ी टक्कर देने वाली आजाद मेयर प्रत्याशी आशा मनोज वधवा चुनाव खत्म होने के बाद पति मनोज वधवा के साथ पार्क में घूमकर और फुर्सत से अपनी थकावट उतारने में लगी हुई हैं। उन्होंने कहा कि जो भी जनता का फैसला होगा उन्हें मंजूर होगा। जब तक निगम चुनाव के नतीजे नहीं आते तब तक हर उम्मीदवार की साँसें अटकी रहेंगी। उस समय क्या होगा जब ये जादुई पिटारा खुलेगा जिसे कड़ी सुरक्षा में रखा गया है। आज पहला दिन था और हमने जाना कि करनाल मेयर सीट पर चुनाव लड़ने वाली आजाद उम्मीदवार आशा मनोज वधवा का क्या कुछ सोचना और क्या कुछ कहना है। आपको बता दें कि करनाल मेयर सीट के चुनाव पर पूरे Haryana और Haryana की सभी राजनीतिक पार्टियों की नजरें टिकी हुई थी, क्योंकि यह चुनाव सीधे सीधे प्रदेश के मुख्यमंत्री व करनाल के विधायक मनोहर लाल खट्टर के राजनीतिक भविष्य पर भी असर डालेगा।
टेंशन भी नहीं है और थकान थोड़ी बहुत थी तो वो रात को तो फ्रेश हो ही चुके हैं हम। करनाल वासियों का मैं धन्यवाद करना चाहूँगी कि उन्होंने एक प्रत्याशी को इतना प्यार दिया, स्नेह दिया। रिजल्ट मैटर नहीं करता, हार जीत तो सिक्के के दो पहलू हैं। कुर्सी पर मैं बैठूं, मेयर बनूं या ना बनूं, मगर मैं आज कर मुझे इतना इत्मीनान है, इतना मुझे यकीन है कि मैं करनाल के दिलों की मेयर ज़रूर बन चुकी हूँ। चुनाव तो ये नगर निगम का था, लेकिन ये मुझे लगता है कि हमारे करनाल में तो लोकसभा और विधानसभा से बड़ा चुनाव हो चुका था, क्योंकि आप देखिए पूरा मंत्रिमंडल, Haryana के पूरे एमपी और एमएलएज, यहाँ तक कि मुख्यमंत्री जी भी स्टेज पर चढ़ चढ़ के आ, उन्होंने अपील की है वोट के लिए। गवर्नर आए हैं, नेता अभिनेता तक को बुलाया गया है यहाँ पर, लुभावने वायदे किए किए गए हैं। अगर करनाल वासी एक बार धोखा खा चुके हैं तो इस बार मुझे नहीं लगता कि वो इन लुभावने वायदों में आए होंगे। मुझे पूरा यकीन है कि करनाल वासियों का आशीर्वाद मेरे साथ ही रहेगा, क्योंकि उनको पहली बार आशा की किरण नजर आई है। तो देखिए, ये तो हार जीत और चुनाव आते जाते रहते हैं। चुनाव तो ये बेसिकली भाईचारे का था, मगर समर्थक जो होते हैं, कई कट्टर होते हैं, अंधभक्त कहना चाहूँगी मैं स्पेशली, अंधभक्तों के लिए तो उनकी अंधभक्ति तो कोई तोड़ नहीं सकता, मगर ये पर्टिकुलर भाईचारे का चुनाव था। मेरे मन में ऐसा कुछ नहीं है कि किसी ने मेरे बारे में क्या बोला, मेरे परिवार के बारे में क्या बोला। जिसने भी बोला उस उन्होंने अपने पद की गरिमा को ख़राब किया है और उतना ही करनाल वासियों ने मुझे दुगने उत्साह से मुझे आशीर्वाद दिया।
Aaj News ब्यूरो की रिपोर्ट।
प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखी गई वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।